Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ मुक्ता। आज की हमारी रेसिपी है Veg momos. यह एक नेपाली डिश है, पर इंडिया में भी यंगस्टर्स बहुत पसंद करते हैं। तो आइए देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इसके लिए हमने लिया है आधा बंद गोभी, दो गाजर, दो शिमला मिर्च, दो प्याज, दो हरी मिर्च और अदरक। अब लेते हैं एक बोल और इसमें डालेंगे 200 ग्राम मैदा, आधा चम्मच नमक, एक बड़ा चम्मच ऑयल और बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। इसका डो हमें पूड़ी के आटे जैसा रखना है। अब इसे ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। अब लेते हैं एक कढ़ाई और उसमें डालेंगे दो चम्मच ऑयल, दो प्याज, हरी मिर्च और अदरक डालकर सौटे करेंगे। बंद गोभी को भी हमने बारीक चॉप कर लिया है क्योंकि कद्दूकस करने से सब्जियाँ पानी छोड़ देती हैं। सिर्फ हमने गाजर को ही कद्दूकस किया है और शिमला मिर्च को भी बारीक काट लिया है। सारी सब्जियों को बहुत अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे। सब्जियों को ज़्यादा कुक नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। अब इसमें डालते हैं लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला, खटाई और नमक। मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं तो काली मिर्च या लाल मिर्च स्किप भी कर सकते हैं। लास्ट में डालेंगे एक चम्मच सब्जी मसाला और मिक्स करेंगे। अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस की ओर। हमने इसकी छोटी-छोटी लोई बनाकर गोल बेल लिया है और राउंड में पूरे में पानी लगाकर इसकी आधे पार्ट में प्लीट्स बनाएंगे और आधे पार्ट को इसके ऊपर जॉइन कर देंगे। आधे पार्ट्स में प्लीट्स बनाकर इसके दोनों पार्ट्स को उठाकर आपस में जॉइन कर देंगे। ये हो गया दूसरा डिज़ाइन। अब देखते हैं तीसरा डिज़ाइन। राउंड बेलकर एक चम्मच फिलिंग भरेंगे, पूरे में पानी लगाएंगे और पूरी गोलाई में प्लीट्स बनाते हुए इसको राउंड शेप दे देंगे। सारी प्लीट्स को जॉइन करके हल्का सा घुमा देंगे जिससे ये एक पोटली जैसी शेप में आ जाएगा। अब लेते हैं एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसके ऊपर रखेंगे जाली। उसको ग्रीस करके सारे momos को सेट करेंगे।
पाँच मिनट के लिए कवर करके स्टीम करेंगे। momos स्टीम हो चुके हैं। ये ट्रांसपेरेंट दिखने लगते हैं, तभी हम इनको निकाल लेते हैं। अब इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। momos को हम लहसुन, टमाटर और लाल मिर्च की चटनी के साथ सर्व करते हैं। आप चाहें तो इसे सेजवान सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ये काफ़ी हेल्दी रेसिपी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.